आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी ने निकाली तिरंगा यात्रा, सैयद नासिर हुसैन पर कार्रवाई की मांग की। इस्तीफे की खबरों को सुक्खू ने बताया फर्जी, बोले मैं एक योद्धा हूं, लड़ाई में संघर्ष करूंगा। राज्यसभा चुनाव विजेता हर्ष महाजन का बड़ा दावा, हिमाचल में बनेगी बीजेपी की सरकार। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी ने निकाली तिरंगा यात्रा, सैयद नासिर हुसैन पर कार्रवाई की मांग की। जी हाँ, कर्नाटक भाजपा ने कांग्रेस के खिलाफ बेंगलुरु में तिरंगा यात्रा निकाला। इस पर कर्नाटक विधानसभा अध्यक्ष यूटी खादर ने कहा कि हम विधान सौध में कथित तौर पर पाकिस्तान समर्थन नारे लगाने के लिए सैयद नासिर हुसैन और उनके समर्थकों की निंदा करते हैं। उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। यह अध्यक्ष के अधिकार से बाहर है। मैं एक विस्तृत जांच करने के लिए सीएम और गृहमंत्री के साथ चर्चा करूंगा। मैं सभी दलों से एकता दिखाने और चीजों का राजनीतिकरण न करने का अनुरोध करता हूं। पार्टियों के बीच कोई एकता नहीं होने से इन तत्वों को फायदा होगा और वे ऐसा करते रहेंगे। बढ़ते अगली खबर की ओर। इस्तीफे की खबरों को सुक्खू ने बताया फर्जी, बोले मैं एक योद्धा हूं, लड़ाई में संघर्ष करूंगा। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार गिरने की सियासत अटकलों के बीच मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का बयान सामने आया है, जिसमें वह ऐसी खबरों को फर्जी बता रहे हैं। उनका कहना है कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है और उनकी सरकार पूछ पूरे पाँच साल चलने वाली है। सीएम ने कहा, कुछ मीडिया हाउसों में ऐसी खबरें हैं कि सीएम ने इस्तीफा दे दिया है। मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि मैंने इस्तीफा नहीं दिया है। मैं एक योद्धा हूं। हम बजट सत्र के दौरान अपना बहुमत साबित करेंगे। मैं ये भी स्पष्ट करना चाहता हूं कि कांग्रेस सरकार अपना पूरा पाँच साल कार्यकाल पूरा करेगी। क्या बोले सीएम? जी हाँ, हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा, ना तो किसी ने मुझसे इस्तीफा मांगा है और ना ही मैंने किसी को अपना इस्तीफा दिया है। हम बहुमत साबित करेंगे, हम जीतेंगे, हिमाचल की जनता जीतेगी। बढ़ते अगली खबर की ओर। राज्यसभा चुनाव विजेता हर्ष महाजन का बड़ा दावा है, हिमाचल में बनेगी बीजेपी की सरकार। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश के राज्यसभा चुनाव में जीत के बाद बीजेपी उम्मीदवार हर्ष महाजन ने कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अपना बहुमत खो चुकी है। ये जनता जान चुकी है और अब यह बीजेपी की सरकार बनेगी। कांग्रेस के कुछ और विधायक हमारे संपर्क में हैं। अगले कुछ घंटों में स्थिति बदलने वाली है और बीजेपी जल्द ही अपने सरकारी बनाएगी। अपने 10-20 साल तक कांग्रेस यहां सत्ता में नहीं आने वाली है। लोग सुक्खू सरकार से परेशान है। सभी अच्छे नेता बीजेपी में शामिल होना चाहते हैं। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराऊंगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।